नमस्कार मैं हूसित धार्त और आप देखना शुरू कर चुके हैं दैनिक जागरन का दोपेर बुलिट इंजिस में हम आपको दिखाते हैं दिन भर की बड़ी खबरें और बताते हैं उनके बारे में विस्तार से आज से गुजरात में वाइबरेंट गुजरात गलोबल शिखर सम्मेलन 2024 का आगाज हो गया है यह सम्मेलन तीन दिन तक चलेगा यह समिट में विश्व के कई बड़े बिजनसमेन और इन्वेस्टर्स शामिल हो रहे हैं आज यह सम्मेलन में मुकेश अंबानी गौतम अदानी समेथ कई बिजनसमेन ने संबोधन करते हुए भारी भरकम निवेस्ट की घोशना की है रिलाइंस इंड़स्ट्रीज के च्वेर्मेन मुकेश अंबानी ने कहा कि रिलाइंस भारत की पहली और विश्व स्तरीय कार्बन फाइबर सुविदा स्थापित करेगी उन्होंने कहा कि रिलाइंस ने पिछले सिर्फ दस सालों में भारत भर में विश्व स्तरीय एसेट और कैपसिटी बनाने में 150 अरब अमेरिकी डॉलर भारती रुपयों में करें तो लग भग 12 लाग करोड रुपय का निवेश किया है इसमें से एक तिहाई से अधिक का निवेश अकेले गुजरात में किया है इसके साथ ही अमबानी ने कहा कि गुजरात और दसवे वाइबरेंट गुजरा शिकर सम्मिलन में आपका स्वागत है जो आज दुनिया का सबसे प्रतिश्चित निवेशक शिकर सम्मिलन है इस तरह का कोई अन्य शिकर संबिलन भी सालों तक जारी नहीं रहा और लगातार मजबूत होता जा रहा है ये शिकर संबिलन ये पिये मोदी की दूर दर्चिता और निरंतरता का एक उदाहरण है मुकेश हम्बानी ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को उनकी व्यापारिक समझ और आर्थिक सुधारों के आधार पर भारत का सबसे सफल प्रधान मंतरी बताया लग्याओ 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 लग् this is a tribute to our Prime Minister, Shri Narendra Bhai Modi's vision and consistency. I have been one of the fortunate few to have participated in every single edition of Vibrant Gujarat. My esteemed friends, I will never forget what my father Dhirubhai Ambani used to tell me in my childhood. Gujarat is your Mathru Bhoomi and Gujarat should always remain your Karam Bhoomi. Today, let me declare yet again, Reliance was, is and will always remain a Gujarati company. Each of Reliance's business is striving to fulfill the dreams of my 7 crore fellow Gujaratis. Reliance has invested over 150 billion dollars, that is 12 lakh crores, in creating world-class assets and capacities across India in the last 10 years. Of this, more than one-third has been invested in Gujarat alone. You have a great idea. I was a good idea.